हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप भी कंप्यूटर में गूगल क्रोम इस्तेमाल करते हो, चाहे कोई सा भी कंप्यूटर हो, उसमें कोई सी भी विंडो हो, और आप इसमें गूगल Chrome Ki History यानी आपने जो भी सर्च किया है, जिस वेबसाइट पे आप गए हो, तो आप उसको डिलीट करना चाहते हो तो कैसे करें, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। इसके लिए आपको ओपन करना है गूगल क्रोम, तो इसे ओपन कर लीजिए और बाकी सारे जो टैब्स हैं यानी बाकी जो विंडो आपने ओपन कर रखी है उसे बंद कर दीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ ध्यान देना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन डॉट, ऊपर की तरफ ध्यान दीजिए, आपको तीन डॉट पे क्लिक करना है। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन सेटिंग्स, तो सेटिंग्स पे क्लिक करें और आप ऐसे पेज पे पहुँच जाओगे। यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी। आप यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन क्लियर ब्राउजिंग डाटा, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान से करनी है, वरना आपका जो डाटा है डिलीट तो हो जाएगा पर रुक रुक के डिलीट होगा और सारा डिलीट नहीं होएगा। तो यहाँ पे आपका बेसिक पे सिलेक्ट होगा, तो यहाँ पे बेसिक पे करने के बाद आपको एडवांस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा ब्राउज हिस्ट्री, आप इसे डिलीट कर सकते हैं, download history, cookies and site data, clear images and files, और अगर आप पासवर्ड वगैरह भी हटाना चाहते हैं तो वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कई सारे आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको मिलेगा टाइम रेंज, यानी आप कब से कब तक का डिलीट करना चाहते हैं, जैसे कि 24 घंटे, 7 दिन या 4 हफ्ते या हमेशा की। तो यहाँ पे आप सेट कर लीजिए, जैसे कि मैं ऑल टाइम करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा क्लियर डाटा, आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपका डाटा डिलीट हो जाएगा, यानी आपने जो भी सर्च करा है वो डिलीट हो जाएगा। मैं यहाँ पे नहीं करूँगा क्योंकि मुझे जो डाटा है उसकी ज़रूरत है, पर आपको इस पर क्लिक कर देना है क्लियर डाटा पे, और आपका जो सर्च हिस्ट्री है, जो भी आपने सर्च करी होगी वो सब डिलीट हो जाएगी। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।